Hello friends, a nice good morning to all of you Friends, आप देख रहे हैं गुरु गुरु गुलो आज हम बात करेंगे कुछे आम विक्टियों के अधिकार के बारे में बहुत बार आपने देखा है कि ट्रेफिक पुलिस आपके गाड़ी के चावी छीन लेता है और आपको पता होना चाहिए कि Motor Vehicle Act 1932 इस बात का परमिसन नहीं देता है और यह legally allowed नहीं है अगर कोई भी ट्रेफिक पुलिस अगर इस तरह के एक्टिविटी को करता है तो उसके complaint आप ट्रेफिक पुलिस के सिप्रियर अधिकारी को कर सकते हैं दस रीज एक्ट 8067 के अनुसार आप किसी भी होटल या रेस्टूरेंट में टॉलेट और पानी फ्री में यूज कर सकते हैं अथार्थ आपको इसके लिए कोई चार्ज देनी किया सकता नहीं है सेक्शन 46 सब सेक्शन 4 CRPC 9073 के अनुसार सुरे ढलने के बाद और सुरे निकलने से पहले किसी भी महिला को गिरफतार नहीं किया जा सकता है अगर कोई भी महिला पुलिस अफिसर अगर किसी संगे अपराद में गिरफतार करना चाहती है तो उसे कोट के प्रायर परमिसन किया सकता है लेना पड़ेगा According to section 32 Advocate Act 1961 के अनुसार कोई भी वेक्ती particular case में अपना पैरवी कर सकता है भले ही वह अधिवक्ता ना हो हरिसंकर रस्तोगी बर्सिस गिरधारिलाल सर्मा के case में सुप्रिम कोट ने यह कहा था कि एक private individual person जो अधिवक्ता ना हो वह कोट में तब तक आरगू नहीं कर सकता है जब तक वह कोट के prior permission नहीं ले लेता है अगर आप गाड़ी चलाते समय आपके 100 ml blot में 30 mg अलकोहल पाये जाता है तो पुलिस आपको बिना वारेंट के गिरफतार कर सकती है